Ratan Tata ji आज हमारे बीच नहीं हैं। जमशेदपुर से उनकी काफ़ी यादें जुड़ी है। साल दो हज़ार इक्कीस में संस्थापक दिवस पर वे आखिरी बार यहाँ आए थे। तीन मार्च दो हज़ार इक्कीस को संस्थापक दिवस के अवसर पर जमशेदपुर दौरे के दौरान उन्होंने शहरवासियों को Naval Tata हॉकी एकेडमी सौंपी थी। उन्होंने अपने हाथों से इसका उद्घाटन किया था। यह हॉकी एकेडमी जमशेदपुर सहित पूरे झारखंड के खेल प्रेमियों के लिए बहुत बड़ा तोहफा की तरह है। सर, क्या नाम हुआ आपका?
अ, मेरा नाम सुमित है, सुमित बाथम। यहाँ पे मैं सीनियर कोच हूँ और
सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे, दो हज़ार इक्कीस में लास्ट ratan tata आए थे जमशेदपुर,
अ, हाँ, यहाँ पे रतन सर आए थे और उन्होंने ना यहाँ पे इनॉग्रेशन भी किया था इस ग्राउंड का, जो कि अभी हम लोग यहाँ पे खेल रहे हैं।
तो ये ग्राउंड सर कैसा है? क्या पूरे झारखंड लेवल में ऐसा कोई ग्राउंड है?
एस्ट्रोटर्फ तो झारखंड में बहुत है, बट जो ये फैसिलिटी है, जो ये बिल्डिंग है, ये ऐसा फैसिलिटी अभी तक कहीं नहीं है हॉकी को लेकर।
हम्म तो सर कैसा लगा, मतलब जैसे आपने ये न्यूज़ सुना कि ratan tata जी नहीं रहे?
एक्चुअली हम लोग कल रात को ही ये न्यूज़ हम लोग ने मतलब ऐसा आ गया तो हमको लगा कि यार मतलब अब क्या होगा अ, टाटा का ये हो गया था, क्योंकि हम लोग भी उसी से जुड़े हुए हैं और आगे चीज़ें सब हो रही है तो उनके बदौलत ही सारी चीज़ें थी। तो थोड़ा सा मतलब बहुत ज़्यादा शौक हुआ कि हाँ वो हमारे बीच नहीं रहे, तो उसी को चलते हम उनकी उनको उनकी आत्मा को शांति देते हैं कि सब ठीक हो जाए और सब यहाँ पे सब खुश मंगल रहे, क्योंकि उनकी जो उनका जो सपना था कि देश का विकास करना और जो है ना जो गरीबों थे उनको उनका डेवलपमेंट करना, और यहाँ पे जो आदिवासी बेल्ट है जो नहीं कुछ कर पा रहे तो उनके थ्रू है ना यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें डेवलप हुई है और उनके थ्रू बहुत अच्छी अच्छी लाइफ्स सबको मिली है। तो ये उनसे वही था कि अब वो नहीं रहे तो हमको बहुत ऐसे बुरा लग रहा है, और हालांकि वो बहुत <laughs> उन्होंने बहुत किया सब देश के लिए।
सर क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम हसन है।
हसन जी, क्या कुछ कहना चाहेंगे, जमशेदपुर में लास्ट दो हज़ार इक्कीस में ratan tata जी आए थे और उन्होंने Naval Tata हॉकी एकेडमी आप लोगों को सौंपा था, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे उनके बारे, कैसा स्टेडियम है?
मतलब टर्फ वगैरह का उनके थ्रू ही हुआ है, लाइक उनका सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा रहा है प्रोजेक्ट के उस पर। मतलब दुखी की बात है कि उनका देहांत हो गया है। ओम शांति उनके परिजनों और जितने भी लोग उनको अभी तक जाने हैं, उन्होंने जितना इम्पैक्ट लाया है सोसाइटी में।
हम्म और सर ये ग्राउंड कैसा है, क्या झारखंड लेवल में कुछ ऐसा ग्राउंड कभी है कि नहीं?
नहीं, झारखंड लेवल पे ऐसा अभी तक इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी तो नहीं है।
हम्म और इससे खेल के मतलब यहाँ पर खेलने से कैसा कुछ अलग अनुभव होता है?
हम्म मतलब अच्छे बच्चे यहाँ से निकले हैं, एयरफोर्स में हैं, रेलवे में हैं, मतलब लोगों का मतलब जॉब नौकरी लगी है यहाँ से हॉकी के माध्यम से।
मेरा अमृत हो रांची से।
अमृत, आप कहाँ से हो? रांची से। और हॉकी कितने दिनों से खेल रहे हैं आप?
रांची हॉकी तो हम हो गया दो साल से।
दो साल से खेल रहे हो। जमशेदपुर Naval Tata में कब से खेल रहे हो हॉकी आप?
इसमें तो मेरा तीन या चार महीना हुआ है।
तीन चार महीना।
हाँ।
क्या कुछ कहना चाहेंगे जब रांची में पिछले दो साल से हॉकी खेल रहे थे और Naval Tata में जब हॉकी खेल रहे थे, तो कितना डिफरेंस है इस ग्राउंड में खेलने से?
इसमें बस वही डिफरेंस है कि वहाँ रांची में थोड़ा बॉल कंट्रोलिंग वगैरह और यहाँ थोड़ा चट और टर्फ में थोड़ा अंतर है।
टर्फ में अंतर है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर खेल थोड़ा और आसान हो गया है।
हाँ।
क्या कुछ कहना चाहेंगे जब आपने सुना कि ratan tata जी का निधन हो गया और लास्ट उन्होंने इसका ओपनिंग किया था?
वही बहुत दुख हुआ कि मतलब स्पोर्ट में वो बहुत अच्छे काम कर रहे थे स्पोर्ट के लिए, तो थोड़ा सा दुख हुआ कि वो उनका निधन हो गया बोल के।
हम्म।